Hello students, you are most welcome. आज के वीडियो में लगभग इतने क्वेश्चन कवर किए जाएंगे, लगभग सौ से ज़्यादा क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। हाल ही में ITI TO का एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है। जो विद्यार्थी ITI TO COPA branch से रिलेटेड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो सारे इन क्वेश्चंस को इस सीरीज़ को ज्वाइन कर लें, क्योंकि ये सारे सौ प्रतिशत क्वेश्चन आने की संभावना रखते हैं। ITI TO COPA में लगभग पिचहत्तर नंबर का ट्रेड से क्वेश्चन आएंगे, तो आपको कंप्यूटर की तैयारी इतने हाई लेवल पर रखनी होगी कि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। लगभग हमें पैंसठ नंबर लाने ही हैं, तब जाके हमारा सिलेक्शन होने के चांसेस बनेंगे। आप इस सीरीज़ को ज्वाइन कर लें जिसमें 2000 इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन कवर किए जा रहे हैं। एक दूसरी सीरीज़ जिसमें 2000 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ कवर किए जा रहे हैं, और एक और सीरीज़ जो कि प्रैक्टिकली बेस्ड एमसीक्यूज़ कवर किए जा रहे हैं सीपीसीटी एग्ज़ाम के रिगार्डिंग। और आप भी जानते हैं सीपीसीटी एग्ज़ाम में और ITI TO की एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में प्रैक्टिकल तरह से क्वेश्चन फ्रेम होने के ज़्यादा चांसेस है। कंप्यूटर सिस्टम में हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और पेरिफेरल डिवाइस शामिल होते हैं। शब्द रिसोर्स का अर्थ कंप्यूटर के ऐसे किसी घटक से है जो कार्य करने के लिए आवश्यक होते हैं। कंप्यूटर पर जानकारी डिजिटल डेटा के रूप में स्टोर की जाती है। कंप्यूटर का प्रकार प्रोसेसर और ऑपरेटिंग प्रणाली उसके प्लेटफॉर्म पर परिभाषित करती है। कंप्यूटर जो पर्सनल कंप्यूटर है वो व्यक्ति की कंप्यूटरिंग ज़रूरतों को पूरा करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। पहले से चल रहे कंप्यूटर को पुनः चालू करने की प्रोसेस वार्म बूटिंग कहलाती है। पहली एडिंग मशीन जिसमें जोड़ हो सकता था पास्कल थी। सबसे पहली कैलकुलेटिंग डिवाइस एबेकस है। याद रखना, पास्कल डिवाइस में सिर्फ जोड़ होता था और सबसे पहली कैलकुलेटिंग डिवाइस एबेकस में पूरा कैलकुलेशन किया जाता था। कंप्यूटर की बुनियादी संरचना का विकास चार्ल्स बेबेज ने किया था। सामान्य रूप से प्रयुक्त किए जाने वाला सुपर कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर है। क्रे क्या है? क्रे एक सुपर कंप्यूटर है। पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर की प्रमुख विशेषता निम्न में से कौन सी होगी? घर घर उपयोग करना पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर की प्रमुख विशेषता रही है। कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? जॉन वॉन न्यूमैन का। कंप्यूटर का नियंत्रण भाग सीपीयू कहलाता है।
कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कंप्यूटर की विशेषताएं या कार्य क्या नहीं है? डेटा का आकलन करना नहीं है। जी यू आई का पूरा नाम ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। माइक्रो कंप्यूटर की क्षमता एक लाख संक्रियाएं प्रति सेकंड होती है। सबसे तेज कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर सबसे तेज कंप्यूटर होता है। पूर्व में फोर्ट्रॉन के साथ कार्य करने वाला कंप्यूटर किस युग के कंप्यूटर है? दूसरे युग के। माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? माइक्रो प्रोसेसर चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर है। आगे बात करते हैं, एक बड़ा और महंगा कंप्यूटर जो एक साथ सैकड़ों या हजारों प्रयोक्ताओं के लिए डेटा प्रोसेस करने की क्षमता रखता है वो है मेन फ्रेम कंप्यूटर। कौन सी प्रक्रिया यह सुनिश्चित करने के लिए जांच करती है कि कंप्यूटर ऑपरेट कर रहे हैं और उचित ढंग से चल रहे हैं? बूटिंग की प्रोसेस। जो आसानी से इंस्ट्रक्शन समझ लेता है उसे यूज़र फ्रेंडली कहा जाता है। कंप्यूटर से संदर्भ में ए एल यू का तात्पर्य अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है। कंप्यूटरों का मुख्य पुर्जा माइक्रो प्रोसेसर कहलाता है। प्रथम अंकीय कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान चार्ल्स बेबेज का रहा है। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज सन 1946 में की गई। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया? जे एस किल्बी ने किया। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में बड़ा आकार एक दोष था। तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर में मुख्य घटक इंटीग्रेटेड सर्किट है। कार्य पद्धति के आकार पर कंप्यूटर के प्रकार हैं डिजिटल और माइक्रो। पहला भारतीय कंप्यूटर सर्वप्रथम कहाँ लगाया गया था? इंडियन सांख्यिकी संस्थान कोलकाता में लगाया गया था। भारतीय सुपर कंप्यूटर पर दस हजार का उद्यम किस सन में हुआ? उन्नीस सौ अंठानवे में। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर है। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। सुपर कंप्यूटर अन्य कंप्यूटरों से किस प्रकार भिन्न है? परिकलन क्षमता एवं बृहद स्मृति भंडारण के अनुसार वह अन्य कंप्यूटर से भिन्न है। आकार के आधार पर कंप्यूटर के कौन से प्रकार नहीं हैं? Optical computer.
किसी पीढ़ी के कंप्यूटरों का मुख्य पुर्जा माइक्रो प्रोसेसर कहलाता है। वाल्व लगे कंप्यूटर किस पीढ़ी के हैं? पहली पीढ़ी में वाल्व का यूज़ किया जाता था। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार मोसले एवं एकट ने किया। आधुनिक कंप्यूटर में प्रयोग किए जाने वाले वीएलएसआई है। इंटीग्रेटेड सर्किट किससे बनाई जाती है? सिलिकॉन से। एनिएक का पूरा नाम क्या है? एनिएक का पूरा नाम electronic numeric integrated and calculator है। अगला प्रश्न है, सुपर चिप का प्रयोग मिनी कंप्यूटरों में लगाने से वह सुपर मिनी कंप्यूटर बन जाता है। तो याद रखना 80386 सुपर चिप का प्रयोग मिनी कंप्यूटरों में लगाने से वह सुपर मिनी कंप्यूटर बन जाता है। टेलीविज़न के आकार का कंप्यूटर कौन सा होता है? माइक्रो टेलीविज़न के आकार का कंप्यूटर है। कंप्यूटर के रचना शिल्प में कौन सी विशेषता नहीं पाई जाती? ये कम गति एवं अशुद्धता से काम करता है। कंप्यूटर की क्षमता सीमित है। कंप्यूटर की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में सामान्य होती है। कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई? कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी गई। अगला प्रश्न है, अंकीय कंप्यूटर करोड़ों गणनाएँ प्रति सेकंड कर सकता है। सुपर मिनी कंप्यूटर में कितनी संक्रियाएँ प्रति सेकंड होती है? सुपर मिनी कंप्यूटर में पाँच लाख संक्रियाएँ प्रति सेकंड होती है। माइक्रो कंप्यूटर में जो नहीं आते हैं उनका नाम है atomic computer. Atomic computer micro computer में नहीं आते हैं। सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? पंच कार्ड का प्रयोग जोसेफ मेरी ने किया था। याद रखें, पंच कार्ड का प्रयोग जोसेफ मेरी ने किया था। एकीकृत परिपथ के आविष्कार से किस पीढ़ी का जन्म हुआ था? तीसरी पीढ़ी का जन्म हुआ था। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन 100% आने की संभावना रखते हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते रहते हैं और यहीं से क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। ये सारे क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़ लेना, रीड कर लेना, याद कर लेना। अगला प्रश्न है, प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर था इलेक्ट्रोमैकेनिकल। एनालॉग कंप्यूटर है निम्न स्तर पर संप्रेषित करना। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है मार्क वन। याद रखें, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर मार्क वन है। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर बना था उन्नीस सौ उनासी में। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर उन्नीस सौ उनासी में बना था। व्यक्तिगत तौर पर किस कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है? माइक्रो कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या है? भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम सिद्धार्थ है। सबसे पुराने आंकड़े गिनने वाली मशीन एबेकस है। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई? कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी गई। ये सारे क्वेश्चन वन लाइनर के फॉर्मेट में है, जिससे हमारा क्विक रिवीजन हो जाएगा। अगर आपकी पढ़ाई कमज़ोर है तो आप इन सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर ले, यहाँ से भी आपकी सत्तर प्रतिशत तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रो प्रोसेसर आधारित डिवाइस है। पर्सनल कंप्यूटर एक माइक्रो प्रोसेसर आधारित डिवाइस है। ऐसा कंप्यूटर जो एनालॉग एवं डिजिटल कंप्यूटर के मिश्रण से बना है, हाइब्रिड कंप्यूटर कहलाता है। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषता है कृत्रिम बुद्धि। प्रथम कंप्यूटर जिसमें स्टोरेज सुविधा थी वो है एसडेक। ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने वाले प्रयोक्ताओं के लिए सुविधाजनक होते हैं, लैपटॉप कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, चतुर्थ पीढ़ी का मुख्य अवयव था वृहद एकीकरण परिपथ। एक छोटे सिलिकॉन चिप, ये लिखा कुछ इस प्रकार है, एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को हम इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में इलेक्ट्रॉनिक घटक वॉल है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में इलेक्ट्रॉनिक घटक वॉल था, वॉल। डेटा और प्रोग्राम में कौन अंतर करता है? माइक्रो प्रोसेसर डेटा और प्रोग्राम में अंतर करता है। सिलिकॉन से बनी जिसके चारों ओर तार निकले होते हैं और बहुत पतली होती है, उसको हम इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। अगला प्रश्न है, व्यक्तिगत तौर पर किस कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है? माइक्रो कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम सिद्धार्थ है। सबसे पुराने आंकड़े गिनने वाली मशीन अबेकस थी। पोर्टेबल कंप्यूटर का कौन सा है? पोर्टेबल कंप्यूटर कौन सा है जिसमें आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकता है? लैपटॉप। द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग होने वाला ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाता था। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषता कृत्रिम बुद्धि। प्रथम कंप्यूटर जिसमें स्टोरेज सुविधा उपलब्ध थी एसडेक कहलाता था। ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने में सुविधाजनक होते हैं लैपटॉप कहलाते हैं। कंप्यूटर के आईसी चिप के उत्पादन हेतु किसी आवश्यकता की आवश्यकता होती है वो है सिलिकॉन की। पीसी किस श्रेणी के कंप्यूटर से संबंधित है? माइक्रो। कंप्यूटर के कार्य प्रणाली के मुख्य अवयव में कौन शामिल नहीं है? इंटरनेट। अगला प्रश्न है, डेटा और प्रोग्राम में अंतर माइक्रोप्रोसेसर द्वारा किया जा सकता है। सिलिकॉन से बनी जिसके चारों ओर तार निकले होते हैं और बहुत पतली होती है, इंटीग्रेटेड सर्किट कहलाता है। कंप्यूटर में प्रयोग होने वाले प्रमुख तीन पार्ट टेप, सीपीयू और प्रिंटर है। कंप्यूटर हार्डवेयर को अधिक आधुनिक बनाने की प्रोसेस अपग्रेड कहलाता है, अपग्रेड। कुछ क्वेश्चंस हमारे और बाकी है। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग होता है? द्विआधारी अंक पद्धति का उपयोग होता था। भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास सी डेक द्वारा किया गया। डेटा स्टोर करने और कैलकुलेशन करने के लिए कंप्यूटर का उपयोग बाइनरी रूप में होता है। आपके कंप्यूटर को बनाने वाले फिजिकल कंपोनेंट हार्डवेयर कहलाते हैं। जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं तब बूट रूटीन यह टेक्स्ट करता है, power on self test. Computer द्वारा किया गया बुनियादी कार्य है अंकित कार्य, तार्किक कार्य और डेटा संग्रहण। डेस्कटॉप कंप्यूटर को पीसी भी कहते हैं। कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी काम नहीं है? Copy text. इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग डिवाइस का एक साथ समूह बना दिया जाए तो वह निम्न को निरूपित करता है कंप्यूटर सिस्टम। पंच कार्ड को सबसे पहले पेश किया था हरमन होलर्थ ने। कंप्यूटर की भौतिक बनावट कहलाती है हार्डवेयर। माइक्रो एप्पल माइक्रो कंप्यूटर का विकास 1977 में किया गया। कीबोर्ड जीरो से नौ लेबल वाली की को न्यूमेरिक की कहते हैं। कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम को मदरबोर्ड कहा जाता है। कंप्यूटर के अनवरत विद्युत आपूर्ति को संक्षिप्त रूप में यूपीएस कहा जाता है। भाषा जिसे कंप्यूटर समझता है एवं निष्पादित करता है गुप्त पुच्छल भाषा कहलाती है। इसे जब आप सेव करते हैं तो कंप्यूटर बंद करने पर आपका डेटा यथावत रहता है सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में। परम एक सुपर कंप्यूटर है, भारत द्वारा निर्मित। गणना संयंत्र अबेकस का आविष्कार चीन में हुआ था।
चेपियर्स बोन कौन कौन से काम एबेकस से अधिक कर सकता है? जोड़ और भाग। उस फ्रांसीसी का नाम क्या था जिसने वस्त्र बनाने वाली मशीन के डिजाइन में पंच कार्ड मशीन बनाई? उसका नाम था जैक जोसेफ जैक्वार्ड। वर्तमान कंप्यूटर निम्न में से किस पर आधारित है? ग्रेगोरियन कैलेंडर पर। ग्रेगोरियन कैलेंडर पर। वह महिला जिसने चार्ल्स बेबेज के साथ कार्य किया, जिन्हें पहला कंप्यूटर प्रोग्रामर माना गया, लेडी अगस्टा को। आज का लास्ट क्वेश्चन, सुपर कंप्यूटर में एक बेसिक साइकिल कितने समय की आती है? चार से बीस नैनी सेकंड की। आप ये सारे क्वेश्चन अच्छे से पढ़ ले। ये सीरीज़ हमारे लिए सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद है, तो आप इस सीरीज़ से जुड़े और अपनी तैयारी को पूर्ण बनाएं। Thank you so much, all the best, best of luck, आप होंगे कामयाब।